सो हेलो दोस्तों, welcome back to our YouTube channel. दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको ज़बरदस्त वाला न्यूज़ देने वाला हूं। देखो ये सीयू का एग्ज़ाम वाला जो विंडो है ना, वो मैंने ओपन कर लिया। यहाँ से नोटिस, नोटिफिकेशन, सर्कुलर्स रिलीज़ किए जाते हैं। देखो भाई, इसका लिंक ऊपर में आपको दिख रहा है और इसको मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, जिसको क्लिक करके आप खुद भी एक्सेस करके देख पाओगे नोटिस को, क्योंकि आप लोगों में बहुत सारे बच्चे पूछते हैं कि भैया नोटिस आया तो आया कहाँ से। चलो भाई, without wasting the time let's start the topic. So my dear student friends, अब मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ और आपको बताना होगा कि आपका एग्ज़ाम ऑनलाइन होगा कि ऑफलाइन होगा। आपको मैं बताऊँगा कि आपका एग्ज़ाम कब होगा, कितने तारीख को होगा, कितने बजे होगा, सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में मैं दूंगा। लेकिन हाँ, अगर पहली बार आए हो ना दोस्त, तो शेयर ज़रूर करना और सब्सक्राइब ज़रूर करना, क्योंकि अब एग्जाम्स आएंगे और सारे अपडेट्स, सारे नोटिफिकेशंस मैं आपको सबसे पहले बताऊंगा and at the same time मैं आपको पढ़ाऊंगा भी और सिखाऊंगा भी। चलो नोटिस खुल गया है भाई, ठीक है। स्क्रीन करना पड़ रहा, स्क्रीन को दिखाना पड़ रहा। बाबा ओ my God, ये क्या है भाई? 43 पेजेस का पीडीएफ। क्या ये सारा हमारे काम का है? ऑब्वियसली काम का है दोस्तों। कोई बीए के है, कोई बीएससी है, कोई बीकॉम है, कोई बीबीए है, तो सबके लिए जिसके लिए जो रेलिवेंट है आप स्क्रॉल करके अपना देख लीजिए भाई, ठीक है। जिसके लिए जो रेलिवेंट है अपना देख लीजिए। मैं बीकॉम वाला सारा शेड्यूल अभी यहाँ पर डिस्कस करूंगा and at the same time मैं आपको लास्ट में यह भी बताऊंगा कि आपका एग्जाम ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन एग्जाम्स होंगे। चलो भाई, बहुत ही बहुत ही अमेजिंग वाला अपडेट आ गया है। तो अब यहाँ पर हम लोग जाते हैं, खोलोते हैं बाबा, तेरह पन्ना, चौदह पन्ना, सिक्सटीन, सेवनटीन, एटीन, अरे खुल बाबा खुल। आ, कहाँ गया? B Ed, B Ed, B B A, B B A कहाँ? बी कॉम नहीं आएगा क्या? आएगा बाबू आएगा, थोड़ा सब्र करिए। B Ped, A B A L L B, बाबा रे कतो एग्जाम्स रे बाबा। 43 पेजेस का पीडीएफ है मेरे दोस्त। अगर थोड़ा हेजी दिख रहा हो तो खुद भी देख सकते हो, निकाल दो एकदम दबा के। चलो आ गया भाई। तो बीकॉम वाले, अब बीकॉम वाले बच्चे लोग रेडी रहो। तो सबसे पहले स्टार्ट किससे करते हैं? सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं बीकॉम में सेमेस्टर सिक्स से। सबसे पहले सेमेस्टर सिक्स के मैं आपको स्टार्ट करता हूँ, टू से स्टार्ट करेगा, सिक्स से करते हैं। देखिए बीकॉम सेमेस्टर सिक्स देख सकते हैं, paper with non MCQ. Almost आप लोग का पेपर जो है ना नॉन एमसीक्यू पेपर ही है सेमेस्टर सिक्स में। और नॉन एमसीक्यू पेपर जो भी फिफ्टी मार्क्स से ज़्यादा का है तो आपका एग्जाम दस बजे से एक बजे तक होगा, ठीक है, सेमेस्टर सिक्स वालों। अच्छा, उनतीस जुलाई को आपका ईवीएस का एग्जाम होगा। ये थोड़ा मुझे अटपटा लग रहा है because EVS जो है ना उसका एग्जाम्स तो नहीं होता है, तो फिर भी आप लोग एक बार देख लेना, जो कॉलेज से एक बार पूछ लीजिएगा आप अपने अपने कॉलेज में, ठीक है। यहाँ पे ईवीएस दिया हुआ है। फ्राइडे को तीस जुलाई है, उस दिन आपका एग्जाम होगा फिनेंशियल रिपोर्टिंग।
ठीक है बच्चे लोग, और फिनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस। सैटरडे 31 जुलाई है, उस दिन आपका एग्जाम है फिनेंशियल मैनेजमेंट, सेमेस्टर 6 खत्म। 29 जुलाई से 8 अगस्त तक आपका प्रोजेक्ट का एग्जाम होगा। तो प्रोजेक्ट में वाइवा होता है, तो वाइवा का जो वीडियोस है ना वो हम लोग अपलोड करेंगे, डेमो मतलब मॉक इंटरव्यू लेकर के, जैसे मॉक, मॉक वाइवा होता है, मॉक वाइवा का वीडियो अपलोड करेंगे जल्दी ही, ठीक है। चलो अब आते हैं सेमेस्टर 4 वालों। अरे सेमेस्टर 4 वालों, आप लोग का तो एमसीक्यू भी है, नॉन एमसीक्यू भी है। तो देखिए जो पेपर आपका 50 मार्क्स से ज़्यादा का है उसके लिए आपको 3 घंटा दिया जाएगा नॉन एमसीक्यू में, और जो 50 मार्क्स तक का होगा उसके लिए 2 घंटा दिया जाएगा, 2 से 4। और अगर एमसीक्यू पेपर है 50 मार्क्स से ज़्यादा वाला, जैसे एंटरप्रेन्योरशिप है, एथिक्स है, एंटरप्रेन्योरशिप एथिक्स, इकोनॉमिक्स है, तो उसके लिए आपको 2 घंटा मिलेगा। और जो 50 मार्क्स तक का पेपर होगा तो उसके लिए 1 घंटा मिलेगा। तो संडे 1 अगस्त को micro economics and Indian economy, Monday को एंटरप्रेन्योरशिप एंड एथिक्स, ट्यूसडे को टैक्सेशन और वेडनेसडे को 4 अगस्त है कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग। दोस्तों अब हम लोग चलते हैं सेमेस्टर 2 का, और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि आपका एग्जाम ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन, क्योंकि कहीं भी यहाँ पर नहीं दिया हुआ है mode of exam and modalities of exams, जो मैं आपको आज इस वीडियो में बताऊंगा लास्ट तक। दोस्तों सब्सक्राइब ज़रूर कर देना भाई, ठीक है, क्योंकि रात में वीडियो बना रहे हैं ना इसलिए। चलिए सेमेस्टर 2 वाले आ जाओ भाई, 12 अगस्त को ECBC का एग्जाम देना, और यही सेम रूल। देखो आपका एग्जाम का टाइमिंग थोड़ा देख लो भाई, आप लोगों का जो 50 मार्क्स से ज़्यादा वाला पेपर है उसका एग्जाम है 10 से 1, और सेकेंड हाफ अगर कहते हैं तो 2 से 5, ठीक है। और अगर 50 मार्क्स तक वाला पेपर है नॉन एमसीक्यू तो 10 से 12, और सेकेंड हाफ में होगा आपका होगा तो 2 से 4। अच्छा एमसीक्यू पेपर अगर 50 मार्क्स तक वाला है तो आपको 10 से 11, और 50 मार्क्स से ज़्यादा वाला है तो 10 से 12, ठीक है भाई। तो 2 घंटा मिलेगा आपको फर्स्ट हाफ में। आइए देखिए यहाँ पे दिया हुआ है कब एग्जाम होगा, फर्स्ट हाफ में कौन सा पेपर है, सेकंड हाफ में कौन सा पेपर है। 12 अगस्त को ECBC का एग्जाम होगा फर्स्ट हाफ में, ठीक है बाबू। एमसीक्यू है, EC MCQ है, BC non MCQ है, फर्स्ट हाफ में आपका एग्जाम होगा दोनों का। बस फर्स्ट हाफ मतलब क्या, 10 बजे से लेकर के एग्जाम स्टार्ट हो जाएगा। फ्राइडे 13 अगस्त है, उसमें आपका एग्जाम है कंपनी लॉ का फर्स्ट हाफ में ही है। सैटरडे 14 अगस्त है, उसमें आपका M M H R M first half में है, एमसीक्यू है। और वेडनेसडे को 18 अगस्त कॉस्टिंग का एग्जाम सेकेंड हाफ, और उसके बाद अपना एमसीक्यू पेपर जो है ना ईवीएस वाला, उसका भी एग्जाम होगा। दोस्तों एक, उसका एक डेट दिया हुआ है 11 अगस्त को, AECC2, एक बार देख लीजिएगा ये किस चीज़ का कोड है। दोस्तों अब सवाल ये है कि एग्जाम ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन, इस पे आके अटके हुए हम लोग। तो सुनो, 30 जुलाई तक वेस्ट बंगाल में लॉकडाउन है। दूसरा बात, लोकल ट्रेन बंद है, तो दोस्तों आपका एग्जाम ऑनलाइन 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 और ऑनलाइन ही होगा।
उन लोग का ऑफिशियल अनाउंसमेंट और मोडालिटीज़ वो लोग रिलीज़ करेंगे। आप इसको लिख लीजिए कि आपका एग्जाम ऑनलाइन ही होगा। सो, दोस्तों ये सारे अपडेट मैंने आपको दे दिए, सारे डिटेल्स मैंने आपको दे दिए। आई होप आपको अच्छा लगा होगा और समझ भी आया होगा। तो प्लीज़ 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 इसे शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, ठीक है। And and online exam help desk by our team, expert team का registration स्टार्ट हो चुका है। आप लोग में कोई अगर सेमेस्टर 2, 4 या 6 किसी भी सेमेस्टर के लिए ऑनलाइन एग्जाम हेल्प डेस्क में रजिस्ट्रेशन कराना चाहते हैं तो आप लोग आइए, हमारा नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, उस पर मैसेज करके आप रजिस्ट्रेशन करा लीजिए with at the minimum fees. Thank you so much बच्चे लोग, प्लीज़ शेयर।